आज हम देखेंगे साइंस का मॉडल पेपर का पहला वीडियो, जो आपके मैट्रिक बोर्ड परीक्षा के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों, अगर आप भी इस बार मैट्रिक बोर्ड एग्जाम देने वाले हैं तो इस वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखें, क्योंकि दोस्तों यह फाइनल एग्जाम का रिवीजन वीडियो है, इसलिए आप लोग एक भी प्रश्न को स्किप नहीं करें। और दोस्तों इसमें हम लोग टोटल 48 प्रश्न देखेंगे, इसीलिए आप लोग वीडियो को पूरा देखिए। और दोस्तों 48 प्रश्न में एक प्रश्न का जवाब आपको खुद से देना पड़ेगा, और जो 20 स्टूडेंट पहले इस क्वेश्चन का जवाब दे देंगे उनका हम नाम कम्युनिटी पर शेयर करेंगे। तो दोस्तों जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए, और अगर आप लोग इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करके आप लोग बेल आइकन को दबा लीजिए, ताकि आपको नया वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। और दोस्तों जो question हम आपसे पूछेंगे उसका जवाब जल्दी से आप लोग कमेंट कर दीजिएगा। तो चलिए हम लोग पहला question से स्टार्ट करते हैं। देखिए पहला प्रश्न कहता है कि वास्तविक वस्तु का आभासी प्रतिबिंब बनता है। दोस्तों वास्तविक वस्तु का आभासी प्रतिबिंब किस दर्पण में बनता है? देखिए आपको ऑप्शन दिया हुआ है, ए में समतल दर्पण में, बी है उत्तल दर्पण में, उसके बाद सी है अवतल दर्पण में, और डी है इनमें से सभी। तो दोस्तों जो वस्तु का आभासी प्रतिबिंब है वो तीनों प्रकार के दर्पण में बनता है। तो हमारा सही उत्तर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी हो जाएगा, इनमें से सभी। उसके बाद आइए दूसरा प्रश्न में। देखिए दूसरा प्रश्न कहता है कि डायोप्टर उस लेंस की क्षमता होती है जिसकी फोकस दूरी, यानी कि डायोप्टर यानी कि एक डायोप्टर उस लेंस की क्षमता होगी जिसकी फोकस दूरी कितना होगा, तो जिसका फोकस दूरी होगा एक मीटर, यानी कि हमारा सही उत्तर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी हो जाएगा एक मीटर। उसके बाद आइए अगला प्रश्न में। देखिए तीसरा प्रश्न कहता है कि किसी लेंस के बाहर की ओर उभरे दो गोलीय पृष्ठ हो तो इसे कहेंगे, यानी कि कह रहा है कि किसी लेंस के बाहर की ओर उभरे दो गोलीय पृष्ठ हो तो इसे हम लोग क्या कहेंगे? तो दोस्तों इसको हम लोग कहेंगे उत्तल लेंस, यानी कि हमारा सही उत्तर क्या होगा? ऑप्शन सी हो जाएगा। देखिए दोनों तरफ उभरा हुआ रहेगा तो इसको कैसा लेंस कहेंगे? इसको हम लोग कहेंगे उत्तल लेंस, यानी कि हमारा सही आंसर क्या है? सी है। उसके बाद आइए अगला प्रश्न में। देखिए चौथा प्रश्न कहता है कि कौन रंग है जिसका खतरे के सिग्नल में उपयोग होता है, यानी कि खतरे के सिग्नल में हम लोग किस रंग का उपयोग करते हैं? तो दोस्तों हमारा उत्तर होगा लाल रंग, यानी कि हमारा सही उत्तर क्या होगा? ऑप्शन सी होगा। और दोस्तों लाल रंग का जो तरंग दैर्ध्य होता है वो सबसे ज्यादा होता है, इसलिए लाल रंग सबसे कम परिकिरणित होता है, इसीलिए लाल रंग का प्रयोग खतरे के सिग्नल में किया जाता है। उसके बाद आइए पांचवा question में। देखिए पांचवा प्रश्न कहता है कि प्रकाश के किस रंग के लिए तरंग दैर्ध्य अधिकतम होता है? तो दोस्तों हमारा उत्तर क्या होगा? लाल रंग, यानी कि ऑप्शन सी हमारा बिल्कुल सही होगा। उसके बाद आइए छठा में। देखिए छठा प्रश्न कहता है कि निकट दृष्टि दोष दूर करने के लिए किस लेंस का व्यवहार होता है? दोस्तों निकट दृष्टि दोष दूर करने के लिए किस लेंस का व्यवहार होता है? तो हमारा उत्तर होगा अवतल लेंस, यानी कि हमारा सही आंसर क्या है? ऑप्शन बी है अवतल।
उसके बाद आइए अगला प्रश्न में। देखिए सातवां प्रश्न, ये भी मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है। देखिए कहता है किसी कुंडली का प्रतिरोध ज्ञात करने का सूत्र है। दोस्तों किसी कुंडली का प्रतिरोध ज्ञात करने का सूत्र क्या होता है? तो दोस्तों आप लोग जानते होंगे ओम के नियम से कि V बराबर होता है I R, यानी कि वोल्टेज बराबर क्या होता है, धारा गुणे प्रतिरोध। और आपको आर का मान निकालना है तो आर बराबर क्या होगा, आर बराबर होगा V बटा आई। तो देखिए आर बराबर V बटा आई कहाँ दिया हुआ है, तो ऑप्शन बी में दिया हुआ है, यानी कि ऑप्शन बी हमारा बिल्कुल सही होगा। उसके बाद आइए आठवां question में। देखिए आठवां question कहता है धातुओं में धारावाहक होते हैं। दोस्तों धातुओं में धारावाहक कौन होते हैं? तो फ्री इलेक्ट्रॉन होते हैं। दोस्तों कौन होते हैं? फ्री इलेक्ट्रॉन होते हैं। तो हमारा उत्तर क्या होगा? मुक्त इलेक्ट्रॉन, यानी कि ऑप्शन बी हमारा बिल्कुल सही होगा। उसके बाद आइए नौवां question में। देखिए नौवां प्रश्न कहता है कि परिपथ में विद्युत धारा की माप किससे की जाती है? दोस्तों परिपथ में विद्युत धारा की माप किससे की जाती है? तो हमारा उत्तर होगा ए मीटर से, यानी कि ऑप्शन बी हमारा बिल्कुल सही आंसर है। और अगर कहेगा कि वोल्ट मीटर से, तो वोल्ट मीटर से होता है वोल्टेज का मापन, यानी कि वोल्टेज कहेगा तो वोल्ट मीटर, धारा कहेगा तो ए मीटर। और दोस्तों गैल्वेनोमीटर से बहुत कम मात्रा में अगर धारा रहता है उसको गैल्वेनोमीटर से मापा जाता है, यानी कि मिली एम्पियर में रहेगा, नैनो एम्पियर में धारा रहेगा तो उसको हम लोग मापेंगे गैल्वेनोमीटर से। और अगर एम्पियर में मापना रहेगा, एक एम्पियर, दो एम्पियर, तीन एम्पियर, तो उसको हम लोग मापते हैं ए मीटर से। तो अगर आपको question में पूछते कि बहुत कम धारा किससे मापा जाता है, तो बहुत कम धारा का मान होता है वह गैल्वेनोमीटर से मापा जाता है। उसके बाद आइए अगला प्रश्न में। देखिए दसवां question कहता है कि विद्युत फ्यूज विद्युत धारा के किस प्रभाव पर कार्य करता है? दोस्तों विद्युत फ्यूज विद्युत धारा के किस प्रभाव पर कार्य करता है? तो दोस्तों हमारा उत्तर होगा ऊष्मीय प्रभाव, यानी कि हमारा सही उत्तर क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए हो जाएगा, ऊष्मीय प्रभाव पर कार्य करता है। उसके बाद आइए अगला प्रश्न में। देखिए ग्यारहवां question, ये भी मोस्ट इंपोर्टेंट है। देखिए ग्यारहवां question कहता है बैटरी से किस प्रकार की धारा प्राप्त होती है? दोस्तों बैटरी से किस प्रकार की धारा प्राप्त होती है? तो हमारा उत्तर होगा दिष्ट धारा, यानी कि डायरेक्ट करंट, या फिर इसी को हम लोग डीसी भी कह सकते हैं। उसके बाद आइए अगला प्रश्न में। देखिए बारहवां question, ये भी मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है। देखिए बारह नंबर question कहता है कि निम्नलिखित में से कौन जैव मात्रा ऊर्जा का उदाहरण नहीं है? दोस्तों जैव मात्रा ऊर्जा स्रोत का उदाहरण नहीं है, यानी कि कौन सा ऑप्शन आपको दिया हुआ है जो जैव मात्रा ऊर्जा स्रोत का उदाहरण नहीं है। तो देखिए आपको ऑप्शन दिया हुआ है ए में लकड़ी, बी है गोबर गैस, सी है नाभिकीय ऊर्जा और डी है कोयला। तो दोस्तों हमारा उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी नाभिकीय ऊर्जा। दोस्तों नाभिकीय ऊर्जा है वो जैव मात्रा ऊर्जा स्रोत का उदाहरण नहीं है।
उसके बाद आइए अगला प्रश्न में देखिए तेरहवां question, ये भी मोस्ट इंपोर्टेंट है। कहता है कि इनमें कौन नवीकरणीय ऊर्जा है। दोस्तों कौन नवीकरणीय ऊर्जा है? तो देखिए आपको ऑप्शन दिया हुआ ए में कोयला, बी है पेट्रोल, सी है सौर ऊर्जा और डी दिया गया है प्राकृतिक गैस। तो दोस्तों नवीकरणीय ऊर्जा का स्रोत कौन है? तो सौर ऊर्जा है, यानी कि जो सूर्य से ऊर्जा प्राप्त होता है वो नवीकरणीय ऊर्जा का स्रोत है। उसके बाद आइए अगला प्रश्न में देखिए कहता है कि निम्न में कौन अवकारक है। दोस्तों अवकारक कौन है? तो देखिए आपको ऑप्शन दिया हुआ है ए में हाइड्रोजन, बी है सीओ यानी कि कार्बन मोनोऑक्साइड, और उसके बाद आपको सी दिया हुआ है O2 यानी कि ऑक्सीजन, और डी दिया गया है एच टू एस यानी कि हाइड्रोजन सल्फाइड। तो दोस्तों इसमें अवकारक कौन है? तो अवकारक होता है हाइड्रोजन। दोस्तों अवकारक कहेगा तो कौन होगा? हाइड्रोजन होगा, यानी कि ऑप्शन ए हमारा बिल्कुल सही है। उसके बाद आइए अगला प्रश्न में देखिए पंद्रहवां question कहता है कि निम्नलिखित में से पीएच का कौन सा क्षारक विलयन का मान देता है। दोस्तों क्षारक विलयन का कहता है कि कौन सा पीएच मान देता है। तो देखिए क्षारक विलयन होगा उसका पीएच मान सात से अधिक होगा। दोस्तों पीएच मान कितना होगा? सात से अधिक होगा। तो देखिए आपको ऑप्शन में दो दिया हुआ है, सात दिया हुआ है, छह दिया हुआ है और तेरह दिया हुआ है। तो क्या होगा? ऑप्शन डी हो जाएगा तेरह। और अगर कहेगा कि अम्लीय विलयन तो अम्लीय विलयन हो जाएगा सात से कम, और अगर उदासीन विलयन कहेगा तो सात के बराबर होगा। उसके बाद आइए अगला प्रश्न में देखिए कहता है कि निम्नलिखित में कौन सही है। दोस्तों कौन सही है? तो देखिए दिया हुआ ऑप्शन ए में N A two C O three into five H two O, उसके बाद बी दिया हुआ है N A two C O three into ten H two O, उसके बाद सी दिया हुआ है N A two C O three into seven H two O और डी दिया गया है N A two C O three into two H two O. तो दोस्तों हमारा उत्तर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी हो जाएगा N A two C O three into ten H two O, यानी कि ऑप्शन बी हमारा बिल्कुल सही है। उसके बाद आइए अगला प्रश्न में देखिए सत्रहवां question कहता है कि लिटमस रंजक बैगनी रंग का होता है जो निकाला जाता है, यानी कि दोस्तों लिटमस रंजक बैगनी रंग का होता है जो किससे निकाला जाता है? तो लाइकेन के पौधे से निकाला जाता है। तो हमारा उत्तर क्या होगा? ऑप्शन ए हो जाएगा लाइकेन से। अब देखिए ये question और इसमें बनता है, कहेगा कि लिटमस विलयन है जो लिटमस रंजक होता है वो शुरुआती में किस रंग का होता है? तो बैंगनी रंग का होता है। ये भी आपको पूछा जा सकता है, तो इसको भी आप ध्यान रखिए। लिटमस जो रंजक होता है वो कैसा होता है? तो सबसे पहले बैंगनी होता है। उसके बाद आइए अगला प्रश्न में देखिए अठारहवां question, ये भी मोस्ट इंपोर्टेंट है। देखिए कहता है कि शुष्क बुझा हुआ चूना पर क्लोरीन गैस की क्रिया कराने से कौन सा पदार्थ बनता है। दोस्तों ये भी question बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि अगर हम लोग शुष्क बुझा हुआ चूना पर क्लोरीन गैस प्रवाहित करेंगे तो कौन सा पदार्थ बनता है? तो विरंजक चूर्ण बनता है, यानी कि हमारा उत्तर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए हो जाएगा विरंजक चूर्ण। अब देखिए आपको सब्जेक्टिव में पूछेगा कि विरंजक चूर्ण किस प्रकार से बनाए जाते हैं, तो हम लोग क्या लिखेंगे? हम लोग लिखेंगे शुष्क बुझा हुआ चूना पर क्लोरीन गैस की क्लोरीन गैस की क्रिया कराने से या फिर क्लोरीन गैस प्रवाहित करने से विरंजक चूर्ण का निर्माण होता है।
उसके बाद देखिए अगला प्रश्न, ये भी मोस्ट इंपोर्टेंट है। देखिए उन्नीसवां question कहता है कि सोडियम क्लोराइड का पीएच मान लगभग, दोस्तों सोडियम क्लोराइड इसका फॉर्मूला क्या होता है, NaCl होता है। दोस्तों जो साधारण नमक होता है उसको सोडियम क्लोराइड कहा जाता है। और दोस्तों सोडियम क्लोराइड क्या है, तो एक लवण है। और दोस्तों लवण का पीएच मान कितना होता है, तो सात के बराबर होता है या फिर सात के लगभग बराबर होता है। तो हमारा उत्तर क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी हो जाएगा, सात है। उसके बाद आइए अगला प्रश्न में, देखिए बीसवां question, ये भी मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है। देखिए कहता है कि नीला थोथा का रासायनिक सूत्र है। दोस्तों नीला थोथा का रासायनिक सूत्र कितना होता है, तो नीला थोथा का रासायनिक सूत्र होता है C U S O four into five H two O, यानी कि ऑप्शन बी हमारा बिल्कुल सही होगा, C U S O four into five H two O. उसके बाद आइए अगला प्रश्न में, देखिए इक्कीसवां question, ये भी मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है। कहता है कि जब सोडियम हाइड्रोक्साइड जिंक से अभिक्रिया करता है तो कौन सा उत्पाद बनता है। दोस्तों जब सोडियम हाइड्रोक्साइड जिंक से अभिक्रिया करता है तो कौन सा उत्पाद बनता है, तो दोस्तों हमारा उत्तर होगा N A two Z N O two plus H two O, यानी कि ऑप्शन डी हमारा बिल्कुल सही आंसर है। इसको आप लोग देख लीजिए। उसके बाद आइए बाईसवां question में, देखिए बाईसवां question कहता है कि पीतल है। दोस्तों पीतल क्या है, तो पीतल है वो तांबा और जिंक का मिश्र धातु है। क्या है, तांबा और जिंक का मिश्र धातु है, यानी कि हमारा उत्तर क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी हो जाएगा, मिश्र धातु। उसके बाद आइए अगला प्रश्न में, देखिए कहता है कि ब्रोमीन, दोस्तों यहाँ पर क्या होगा, ब्रोमीन होगा। दोस्तों कहता है कि ब्रोमीन अधातु की अवस्था होती है। दोस्तों ब्रोमीन अधातु की अवस्था होती है वो कैसी होती है, तो देखिए ब्रोमीन अधातु है वो कमरे के ताप पर द्रव अवस्था में रहती है। तो दोस्तों इसका अवस्था क्या होगा, तो द्रव होगा, यानी कि ऑप्शन सी हमारा बिल्कुल सही आंसर है। यहाँ पर आप लोग ब्रोमीन कर लीजिए। उसके बाद आइए अगला प्रश्न में, देखिए चौबीसवां question कहता है कि निम्न में से किस हाइड्रोकार्बन में तीन आबंध है। अब देखिए इस तरह के question को हम लोग कैसे सॉल्व करना है, तो इसको देखिए आपको याद नहीं करना है क्योंकि हर बार आपको ऑप्शन चेंज करके दे सकता है। तो देखिए यहाँ पर कह रहा है कि तीन आबंध है, यानी कि कार्बन कार्बन के बीच में ट्रिपल बॉन्ड है। अब देखिए कार्बन कार्बन के बीच में ट्रिपल बॉन्ड किसमें होता है, तो जो अल्काइन होता है उसमें होता है कार्बन कार्बन के बीच में ट्रिपल बॉन्ड। और दोस्तों अल्काइन का फॉर्मूला क्या होता है, सी एन और H two N minus two होता है। अब देखिए ये फॉर्मूला पर कौन सा जो हाइड्रोकार्बन है वो अल्काइन ग्रुप है, उसको आप लोग चेक कर लीजिए। तो देखिए सबसे पहले आपको दिया हुआ है सी एच फोर, तो देखिए सी एच फोर क्या होगा, एल्केन होगा। उसका सी टू एच सिक्स है, तो देखिए ये क्या, ये भी एल्केन हो जाएगा। उसके बाद देखिए आपको दिया हुआ है सी थ्री एच फोर, तो देखिए तीन दूना छः और छः माइनस टू करेंगे तो चार हो जाएगा, यानी कि ये हो जाएगा कि अल्काइन ग्रुप का। तो हमारा उत्तर क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी हो जाएगा, सी थ्री एच फोर। इसके बीच में क्या है, कार्बन कार्बन के बीच में तीन आबंध है, यानी कि ट्रिपल बॉन्ड है। तो हमारा उत्तर क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी हो जाएगा।
उसके बाद आइए पच्चीसवां question में, देखिए कहता है कि चीनी का रासायनिक सूत्र क्या है। दोस्तों चीनी का रासायनिक सूत्र क्या होता है? तो चीनी का रासायनिक सूत्र होता है सी बारह एच बाईस ओ ग्यारह, यानी कि ऑप्शन सी हमारा बिल्कुल सही है। उसके बाद आइए अगला प्रश्न में, देखिए छब्बीसवां question, ये भी मोस्ट इंपोर्टेंट है। देखिए कहता है हीलियम परमाणु के बाहरी कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन रहते हैं। दोस्तों हीलियम परमाणु के बाहरी कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन रहते हैं? तो देखिए हीलियम का परमाणु संख्या होता है दो, और दोस्तों इसमें मात्र एक ही ऑर्बिट होता है, और इस ऑर्बिट में कितना इलेक्ट्रॉन होगा? तो दो ही इलेक्ट्रॉन होगा, यानी कि हमारा उत्तर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी हो जाएगा दो। उसके बाद आइए अगला प्रश्न में, देखिए सत्ताईसवां question कहता है स्वपोषी पोषण के लिए आवश्यक है। दोस्तों स्वपोषी पोषण के लिए क्या आवश्यक है? तो CO2 भी आवश्यक है, क्लोरोफिल भी आवश्यक है, और सौर प्रकाश यानी कि सूर्य का प्रकाश भी आवश्यक है। तो हमारा उत्तर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी हो जाएगा, इनमें से सभी। उसके बाद आइए अट्ठाईसवां question में, देखिए अट्ठाईसवां question कहता है कवक में पोषण की कौन सी विधि है। दोस्तों कवक में पोषण की कौन सी विधि है? तो कवक में होता है मृतजीवी पोषण, यानी कि हमारा उत्तर क्या होगा? ऑप्शन बी हो जाएगा मृतजीवी पोषण। उसके बाद आइए उनतीसवां question में, देखिए कहता है कि क्लोरोफिल वर्णक का रंग है। दोस्तों क्लोरोफिल वर्णक का रंग क्या होता है? तो क्लोरोफिल वर्णक का जो रंग होता है वो हरा होता है, यानी कि ऑप्शन ए हमारा बिल्कुल सही होगा। उसके बाद आइए अगला प्रश्न में, देखिए तीसवां question, ये भी मोस्ट इंपोर्टेंट question है। देखिए कहता है कि पायरुवेट के विखंडन से यह कार्बन डाइऑक्साइड, जल तथा ऊर्जा देता है, यह क्रिया होती है। दोस्तों पायरुवेट का विखंडन से क्या होता है? कार्बन डाइऑक्साइड देता है, जल देता है और ऊर्जा देता है। और दोस्तों यह जो क्रिया होता है यानी कि पायरो-, पायरुवेट का विखंडन जो होता है वो कहाँ होता है ये आपको बताना है। तो दोस्तों हमारा उत्तर क्या हो जाएगा? ऑप्शन भी हो जाएगा माइटोकॉन्ड्रिया में। और दोस्तों यहाँ पर इसको ऊर्जा का पावर हाउस भी कहा जाता है। माइटोकॉन्ड्रिया को क्या कहा जाता है? ऊर्जा का गृह भी कहा जाता है। तो हमारा उत्तर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी हो जाएगा। उसके बाद आइए अगला प्रश्न में, देखिए इकतीसवां question, ये भी मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है। देखिए कहता है कि यदि हमारे आहार में आयोडीन की कमी हो तो किस रोग के होने की संभावना है। दोस्तों कहता है कि अगर हम हमारे आहार में आयोडीन की कमी होगा तो कौन सा रोग होने का संभावना है। तो देखिए आपको ऑप्शन दिया हुआ ए में ग्वाइटर, बी है गलगंड, उसके बाद सी है घेगा और डी है सभी। तो दोस्तों हमारा जो उत्तर होगा वो होगा इनमें से सभी, यानी कि ऑप्शन डी हमारा बिल्कुल सही आंसर है। और दोस्तों जो तीनों रोग हैं वो गला से संबंधित है, यानी कि अगर हम लोग आयोडीन की कमी होगा शरीर में तो यह तीनों रोग होने का संभावना है। उसके बाद आइए अगला प्रश्न में, देखिए कहता है कि एस्ट्रोजन प्रभावित होता है। दोस्तों एस्ट्रोजन है वो किससे, किसके द्वारा प्रभावित होता है? तो देखिए आपको ऑप्शन दिया हुआ ए में वृषण द्वारा, उसके बाद सी बी दिया हुआ है अंडाशय द्वारा, उसके बाद आपको सी दिया हुआ है लैंगरहैंस की दीपिकाओं द्वारा और उसका डी है थायराइड द्वारा। तो दोस्तों इसका जो सही उत्तर होगा वो क्या होगा? अंडाशय द्वारा, यानी कि ऑप्शन बी हमारा बिल्कुल सही है।
उसके बाद आइए अगला प्रश्न में देखिए तैंतीसवां question कहता है कि मनुष्य में ऐच्छिक गतियों का नियंत्रण किसके द्वारा होता है? दोस्तों मनुष्य में ऐच्छिक गतियों का नियंत्रण किसके द्वारा होता है? तो इसका सही उत्तर होगा सेरिब्रम, यानी कि ऑप्शन बी हमारा बिल्कुल सही आंसर है, सेरिब्रम के द्वारा ऐच्छिक गतियों का नियंत्रण होता है। उसके बाद आइए अगला प्रश्न में देखिए कहता है घोंघा किस समुदाय का प्राणी है? दोस्तों घोंघा किस समुदाय का प्राणी है? तो घोंघा है जो मोलस्का का सदस्य है, यानी कि हमारा उत्तर क्या होगा? ऑप्शन ए हो जाएगा मोलस्का। उसके बाद आइए अगला प्रश्न में देखिए पैंतीसवां question कहता है कि निम्नलिखित में से कौन सा जंतु उभयलिंगी है? दोस्तों कौन सा जंतु है जो उभयलिंगी है? तो देखिए आपको ऑप्शन दिया ए में मानव, बी है कबूतर, सी है मेढक और डी है केचुआ। तो दोस्तों इस question का जवाब आपको खुद से देना है। दोस्तों आपको बताए थे कि 48 question में आपको एक question का जवाब खुद से देना होगा, तो इसका जवाब जल्दी से कमेंट बॉक्स में दे दीजिए और जो 20 स्टूडेंट सबसे पहले इसका जवाब देंगे उनका हम नाम कम्युनिटी पर शेयर करेंगे। तो जल्दी से आप लोग इसका आंसर कमेंट बॉक्स में दे दीजिए। उसके बाद हम लोग देखते हैं छत्तीसवां question. देखिए छत्तीसवां question कहता है कि पराग कोश होते हैं। दोस्तों पराग कोश होते हैं, दोस्तों यहाँ पर question है कि पराग कोश में होते हैं। दोस्तों पराग कोश में क्या होते हैं? तो पराग कण होते हैं। यहाँ पर आप लोग सुधार लीजिएगा, यहाँ पर होगा पराग कोश में होते हैं क्या, तो पराग कण, यानी कि ऑप्शन डी हमारा बिल्कुल सही होगा। उसके बाद आइए अगला प्रश्न में देखिए कहता है कि मनुष्य में कितने जोड़े क्रोमोसोम होते हैं? दोस्तों मनुष्य में कितने जोड़े क्रोमोजोम कहो या फिर क्रोमोसोम कहो, दोनों एक ही बात है। तो मनुष्य में कितने जोड़े क्रोमोसोम होते हैं? तो दोस्तों इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा ऑप्शन सी तेईस जोड़ा, यानी कि टोटल कितना होता है? छियालीस होता है। और अगर हम लोग इसको जोड़ा में करेंगे तो कितना होगा? तेईस जोड़ा होगा। उसके बाद आइए अगला प्रश्न में देखिए कहता है कि निम्नलिखित में से किसे आप उपभोक्ता की श्रेणी में रखेंगे? दोस्तों उपभोक्ता की श्रेणी में हम लोग किसको रखेंगे? तो देखिए यहाँ पर ऑप्शन दिया ए में हरे पौधे, बी है नीले नील हरित शैवाल, सी है जंगली जानवर और डी है फल और पत्ते। तो दोस्तों हमारा उत्तर क्या हो जाएगा? हमारा उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी जंगली जानवर। दोस्तों जंगली जानवर क्या है? तो उपभोक्ता की श्रेणी में आता है। उसके बाद आइए अगला प्रश्न में देखिए उनचालीसवां question, ये भी मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है, तो इसको भी आप अच्छी तरह से देख लीजिए। देखिए कहता है कि पर्यावरण बचाने के लिए तीन प्रकार के आर का उपयोग किया जाता है। इसका मतलब है दोस्तों, इसका मतलब क्या होता है? तो देखिए यहाँ पर आपको ऑप्शन दिया हुआ ए में कम उपयोग, बी है पुनः चक्रण, सी है पुनः उपयोग और डी है सभी। तो दोस्तों हमारा उत्तर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी हो जाएगा। तीन आर का प्रयोग होता है, वो ये तीनों के लिए एक एक आर प्रयोग किया जाता है। उसके बाद आइए अगला प्रश्न में देखिए कहता है किन कारणों से प्राकृतिक संसाधन नष्ट हो रहे हैं। दोस्तों किन कारण से प्राकृतिक संसाधन नष्ट हो रहे हैं? तो देखिए आपको ऑप्शन दिया ए में शहरीकरण, बी है प्रदूषण, सी है ए एवं बी दोनों और डी है वृक्षारोपण। तो दोस्तों इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर हो जाएगा ए एवं बी दोनों, यानी कि शहरीकरण से और प्रदूषण से दोनों से प्राकृतिक संसाधन है वो समाप्त हो रहा है, यानी कि नष्ट हो रहा है।
उसके बाद आइए अगला प्रश्न में देखिए इकतालीसवां question कहता है कि फ्लेमिंग के वाम हस्त नियम में बाएं हाथ की तर्जनी संकेत करती है। दोस्तों बामा हाथ, फ्लेमिंग के वाम हस्त नियम में जो बायां हाथ का तर्जनी उंगली है वो चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को संकेत करती है, यानी कि हमारा उत्तर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी हो जाएगा, चुंबकीय क्षेत्र की दिशा। उसके बाद देखिए अगला प्रश्न, ये भी मोस्ट इंपोर्टेंट है। देखिए बयालीसवां question कहता है कि निम्न में से कौन सा यौगिक ईंधन के रूप में इस्तेमाल किया जा सकता है। दोस्तों कौन सा यौगिक है जिसका इस्तेमाल हम लोग ईंधन के रूप में कर सकते हैं? तो देखिए आपको ऑप्शन दिया हुआ ए में इथेनॉल, बी है प्रोपेनॉल, सी है इथेनोइक अम्ल और डी है इनमें से सभी। तो दोस्तों हमारा उत्तर जो होगा वो होगा ऑप्शन डी, इनमें से सभी, यानी कि तीनों का उपयोग हम लोग ईंधन के रूप में कर सकते हैं। तो हमारा सही उत्तर क्या होगा? ऑप्शन डी होगा। उसके बाद आइए अगला प्रश्न में देखिए कहता है कि कौन सा पदार्थ लाल लिटमस को नीला कर देता है। दोस्तों कौन सा पदार्थ लाल लिटमस को नीला कर देता है? तो देखिए लाल लिटमस को नीला कौन करेगा? तो क्षार करेगा, यानी कि ऑप्शन बी हमारा बिल्कुल सही आंसर होगा। और कहेगा कि नीला लिटमस को कौन लाल करता है? तो अम्ल करता है। उसके बाद आइए अगला प्रश्न में देखिए चौवालीस नंबर question, ये भी इंपॉर्टेंट है। देखिए कहता है कि नई कार्तीय ची परिपाटी के अनुसार दर्पण के सामने रखे गए बिंब की दूरी ली जाती है, यानी कि दर्पण के सामने अगर कोई वस्तु रखेंगे तो इसका जो दूरी लेंगे वो क्या लेंगे? तो ऋणात्मक लेंगे, यानी कि ऑप्शन बी हमारा बिल्कुल सही होगा। उसके बाद आइए अगला प्रश्न में देखिए कहता है कि खाद्य पदार्थ के डिब्बों पर जिंक के बजाय टीन का लेप होता है, क्योंकि दोस्तों खाद्य पदार्थ के डिब्बों पर जिंक के बजाय टीन का लेप होता है क्योंकि जो टीन जो जिंक होता है वो टीन की अपेक्षा अधिक अभिक्रियाशील होता है। तो देखिए आपको ऑप्शन में कहाँ पर दिया हुआ, सी में दिया हुआ है, टीन की अपेक्षा जिंक अधिक अभिक्रियाशील है। उसके बाद आइए अगला प्रश्न में देखिए छियालीस नंबर question कहता है कि निम्न में कौन सा अंग संवेदी ग्राही नहीं है। दोस्तों कौन सा अंग है जो संवेदी ग्राही अंग नहीं है? तो देखिए आपको ऑप्शन दिया हुआ है ए में कान, बी है आंख, सी है नाक और डी है दिमाग। तो दोस्तों हमारा उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी दिमाग। उसके बाद आइए अगला प्रश्न में देखिए सैंतालीस नंबर question कहता है कि समांतर क्रम में संयोजित प्रतिरोधों की संख्या घटाने के उपरांत संयोजित प्रतिरोधों का कुल प्रतिरोध। तो दोस्तों हमारा उत्तर क्या हो जाएगा? तो बढ़ता है, यानी कि हमारा सही उत्तर क्या होगा? ऑप्शन डी होगा। अब देखिए इसको आपको रटना नहीं है, देखिए इसको आपको समझना है। देखिए कहता है कि समांतर क्रम में संयोजित प्रतिरोध, तो दोस्तों मान लीजिए कि दो तीन प्रतिरोध को हम लोग समांतर क्रम में संयोजित कर लेते हैं। तो देखिए इस तरह से क्या होता है, समांतर क्रम में संयोजित रहता है। अब देखिए मान लीजिए कि इसका जो प्रतिरोध है वो दो दो ओम है, मान लीजिए कि दो दो ओम है, तो कितना इसका अगर टोटल प्रतिरोध निकालेंगे तो कितना हो जाएगा? तो देखिए एक बटा दो प्लस एक बटा दो और प्लस एक बटा दो कितना हो जाएगा? तो दो बटा तीन हो जाएगा। इसको उल्टा कीजिएगा तो दो बटा तीन आया। अब देखिए इसमें से हम लोग दो प्रतिरोध को घटा दिए, तो दो प्रतिरोध को घटा दिए तो कितना बच गया, दो ओम बच गया। यानी कि अगर हम लोग हटाएंगे तो क्या होगा, प्रतिरोध है वो बढ़ जाएगा। यानी कि पहले दो बटा तीन था, यानी कि दो का तीसरा भाग था। अब जब हम लोग प्रतिरोध को घटा दिए तो क्या होगा, तो इसका जो कुल प्रतिरोध होगा वो क्या होगा, बढ़ जाएगा। यानी कि अब हो गया दो, यानी कि हमारा उत्तर क्या होगा, बढ़ता है। तो इसको आप लोग कंसेप्ट से क्लियर रखिए। उसके बाद आइए अगला प्रश्न में देखिए कहता है कि समजात अंगों का उदाहरण है। दोस्तों समजात अंगों का उदाहरण कौन है, तो देखिए आपको ऑप्शन दिया हुआ ए में हमारा हाथ और कुत्ते का अग्रपाद, उसके बाद बी दिया हुआ है हमारे दांत और हाथी का दांत, उसके बाद सी है आलू और घास के ऊपरी भूस्तरीय, उसके बाद सी है उपरोक्त सभी। तो दोस्तों हमारा उत्तर क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए हो जाएगा हमारा हाथ और कुत्ते का अग्रपाद, यानी कि ऑप्शन ए हमारा बिल्कुल सही है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, और अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, इसको अपने दोस्तों में शेयर कीजिए, और अगर आप लोग इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करके आप लोग हाई टारगेट का सदस्य बन जाइए और बेल आइकन को दबा लीजिए ताकि आपको नया वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं आपको अगले वीडियो में।